नमस्कार, आभार, अभिनंदन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Hds foundation में। साथियों, हम एक्सरसाइज कौन सी कर रहे हैं? exercise 2.2, ठीक है। तो exercise 2.2 के कुछ क्वेश्चंस हमने पिछली क्लास में कर लिए हैं। अगर आप अभी तक वो क्वेश्चंस नहीं देखे हैं तो आप उन क्वेश्चंस को चेक कीजिए, हमने पूरे सॉल्यूशंस करा रखे हैं। तो चलिए अब आप शुरू करते हैं बाकी के exercise 2.2 के जो क्वेश्चंस हैं उनके बारे में डिस्कशन करते हैं। उनको मैं सोल्व करवाता हूं आपके साथ साथ। तो कहाँ तक कर लिए थे हमने? हमने कर लिए थे Question no.7 तक, ठीक है। तो Question no.8 की बात करने जा रहा हूँ मैं यहाँ पे। तो Question no.8 की बात करता हूँ, चलिए। तो Question no.8, question number कौन सा होगा हमारा? Question no.8, ठीक है। एक्सरसाइज हमारी चल रही है 2.2, क्योंकि अब ये ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है ये चैप्टर। तो question number two point, exercise 2.2 का क्वेश्चन नंबर कौन सा है? 8। Question no.8 आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। Question no.8 क्या कहता है? Tan inverse bracket cos x minus sine x divide by cos x upon cos x plus sine x, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है हमारा। अब इसको सोल्व करना है Question no.8 को। तो चलिए मैं आपको सोल्व करवा देता हूँ इसको। Question no.8 क्या कहता है? Tan inverse cos x minus sine x divide by cos x plus sine x. तो यहाँ से हम कुछ इसके बेसिक्स भी देखेंगे। बेसिक्स क्या है कि किस तरीके से हम इसको सोल्व कर सकते हैं आसानी से। थोड़ा सा हम माइंड को किस तरीके से मैनिपुलेशन करेंगे कि हम माइंड का जो मोल्डिंग पार्ट है कैसे हम उस चीज़ को समझ पाएंगे कि हमें एग्ज़ाम में या सोचने का जो तरीका है वो यहाँ पे देखने वाले हैं। तो सोचने का एक चीज़ आप देखना मेरे साथ साथ कि बाहर क्या है टेन इनवर्स, अंदर क्या है कोस। अब सोचने वाली बात है कि बाहर टेन है अंदर कोस है, तो किस तरीके से सोल्व करेंगे हम। तो इस चीज़ को सोल्व करने के लिए मुझे कहीं ना कहीं मुझे ये सोचना है कि अंदर की तरफ भी क्या है टेन बनना चाहिए। अगर टेन नहीं बनेगा तो हमारा काम इनवर्स को ख़त्म नहीं कर पाएंगे। तो टेन किस तरीके से बन सकता है? टेन क्या होता है? टेन होता है साइन अपॉन कोस, ये हमें पहले से मालूम है। तो कहीं ना कहीं साइन के डिवाइड में अगर कोस करूं तभी जाके मेरे को क्या मिलेगा, टेन मिलेगा। तो यहीं से एक बेसिक आइडिया अपने दिमाग में सोचना है। किस तरीके से सोचा, बाहर टेन इनवर्स है, अंदर टेन लाना है, ये सोचने का तरीका है। ये आपको एग्जाम में बहुत काम आने वाला है कि जब भी आप कुछ चीज़ को किसी को सोल्व करेंगे, किस क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे तो आपको ये काम आएगा। तो ये आपके लिए ज़रूरी है कि किस तरीके से हम क्वेश्चन के ऊपर सोचेंगे, किस तरीके से हम अपना दिमाग यूटिलाइज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे टेन बनाना है, टेन के लिए साइन अपॉन कोस होना चाहिए। तो कहीं ना कहीं मुझे आइडिया मिल गया कि कोस का डिवाइड कर दूँ। तो अब डिवाइड करते हैं तो ऊपर के भी डिवाइड कर लेंगे, नीचे वाले को पार्ट को भी डिवाइड कर लेंगे। तो चलिए सोल्व करते हैं। सॉल्यूशन की बात कर लेता हूँ मैं यहाँ पे। सॉल्यूशन क्या है, डिवाइडिंग, डिवाइडिंग बाय कोस एक्स। तो कोस एक्स से मैं डिवाइड कर रहा हूँ, तो tan inverse cos x upon को इसको कुछ इस तरीके से लिख दूँ, इसके डिवाइड में कोस लिख दिया। अब बड़े वाला पार्ट जो है cos x plus sine x divide by divide by cos x. तो वो ऊपर और नीचे दोनों तरफ हमने क्या किया, डिवाइड कर दिया कोस का। तो आपको क्या मिलने वाला है यहाँ पे देखिए, इस साइड कर लेते हैं हम इसको सोल्व। तो टेन इनवर्स ये क्या मिला, कोस इसके अपॉन किसके, तो ये आ गया वन, यहाँ पे आ गया sine upon sine x upon cos क्या आ गया टेन एक्स, यहाँ पे कोस वन और ये वाला आ गया प्लस टेन एक्स। तो कहीं ना कहीं एक चीज़ तो मेरी जो सोल्व करना चाह रहा था वो हो गई है कि मेरे को अंदर टेन मिला है, लेकिन फिर पंगा फंस गया। पंगा क्या फंसा कि अंदर आ गया वन। अब वन से तो फिर फिर भी कुछ कैंसिल आउट होने के चांसेस नहीं दिख रहे। तो अब मुझे क्या करना है कि वन टेन में वन कब आता है, टेन की वैल्यू कब आती है, tan pi by four, tan forty five one आता है। तो क्या वन को मैं टेन फोर्टी फाइव नहीं लिख सकता? तो मैं यही करने वाला हूँ। तो देखिए कहीं ना कहीं आपको रिलेशंस ढूंढने आने चाहिए। इसको क्या लिख दूंगा, tan pi by four minus tan x क्या आ गया, tan x upon tan pi by four plus tan x. ये चीज़ आ गई क्लियर, यहाँ पे ये चीज़ क्लियर हो गई। अब बात कर लेते हैं आगे, ठीक है। इस, इन स्टेप्स को कुछ इस तरीके से देखें, पहले ये वाला, फिर ये वाला, फिर ये वाला, ठीक है। अब ये कुछ फॉर्मूला बन रहा है, आप सोचेंगे ये क्या फॉर्मूला बन रहा है, ये एक फॉर्मूला बन रहा है। ये क्या फॉर्मूला बन रहा है, यहाँ पे आप देखें कि टेन एक्स प्लस वाई का क्या फॉर्मूला होता है, ये देखें, टेन एक्स, टेन एक्स क्या आता है, ये क्या आता है, सॉरी ये टेन एक्स माइनस वाई, ये tan y upon one plus, ठीक है, टेन एक्स टेन वाई। ये हमारा एक फॉर्मूला होता है जो मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, ठीक है। Tan x minus tan y one plus tan x into tan y. अब टेन पाई बाई फोर अगर यहाँ पे देखें, टेन पाई बाई फोर यहाँ पे देख, टेन पाई बाई फोर की वैल्यू वन, तो अगर टेन पाई बाई फोर इसके मल्टीप्लाई में भी है तो वो क्या वन होगा, तो वन को मैं नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है। तो ये फॉर्मूला बन गया ये वाला, तो इसको मैं लिख देता हूँ tan pi by four minus x, ठीक है। अब यहाँ से टेन इनवर्स से टेन कैंसिल आउट, आंसर आ गया pi by four minus x. तो यहाँ पे क्वेश्चंस यहाँ पे आसानी से आंसर क्या है अपना, आंसर आ गया। तो यहाँ पे सोचने का तरीका आपको सोचना होगा यहाँ पे कि किस तरीके से मैं आपको ये चीज़ समझा रहा हूँ। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, क्या बोला जा रहा है यहाँ पे। नाइन्थ क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, tan inverse x upon root a square minus x square. तो इसमें भी हमें देखना होगा कि किस तरीके से हम किस चीज़ को कैसे मैनिपुलेट करें, कैसे सोचें ताकि हमारा आंसर सही वाला आ जाए, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन सोल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर कौन सा है, नाइन।
Tan inverse, tan inverse x upon root of a square minus x square, ये वाला हमारा क्वेश्चन है। इसको करना है सोल्व। इसका सॉल्यूशन देखते हैं। तो कुछ ये एक चीज़ फिर से देखनी है कि बाहर टेन इनवर्स है, अंदर भी मुझे टेन चाहिए, अंदर भी मुझे क्या टेन चाहिए। तो वो चीज़ किस तरीके से आएगी, मुझे ये चीज़ देखनी होगी यहाँ पे। तो क्या मैं एक चीज़ देखता हूँ, let x equal to a, एक नया फैक्टर जो यहाँ पे दिख रहा है ना वो क्या है, ए। तो मैं क्या मान रहा हूँ कि x इक्वल टू क्या है, a sine theta, a sine theta. तो इससे मुझे ये आसान होगा सोल्व करने में। अब पुट कर देते हैं tan inverse a sine theta root of a square minus a x को पुट किया ए स्क्वायर साइन थीटा का स्क्वायर, ए दोनों में कॉमन है। चलिए आगे करते हैं इसको, a sine theta upon a square, a square common लिया, रूट से बाहर आ गया तो ए आ जाएगा, रूट के अंदर क्या बचा one minus sine theta square, a से ए कैंसिल आउट आ गया। One minus sine theta square क्या होता है, one minus sine theta square होता है cos square theta, cos square theta, और कोस स्क्वायर का अंडर रूट किया तो अंडर रूट से स्क्वायर कट गया तो बच गया सिर्फ कोस। तो ये क्या आ जाएगा, टेन इनवर्स ऊपर साइन थीटा और नीचे आ गया कोस थीटा। देन ये क्या आ जाता है टेन थीटा, टेन से tan cancel out, answer is theta, answer is theta. अब थीटा कैसे आएगा, तो एक्स अपॉन ए, तो इसको इन्वर्स करेंगे तो ये वाला इधर जाएगा तो x upon a, then sine inverse x upon a is the right answer. ठीक है, तो यहाँ पे यही चीज़ देखनी है कि मुझे क्या चीज़ मान के चलना है, क्या चीज़ मानना है। मैंने माना क्या है, ये वाला, ठीक है, x equal to x equal to a sine theta. ठीक है, ये चीज़ मैंने मानी है। तो आई होप चीज़ें समझ में आ रही होंगी। कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में लिखें ताकि आपके क्वेश्चंस के डाउट्स वगैरह जो भी होगा वो आपका सॉर्ट आउट कर लिया जाएगा।
फॉर्मूला जो भी मैं यहाँ पे अलग से ऊपर की तरफ लिखवा रहा हूँ वो आप अच्छे से देख लें, वो अलग से एक बार नोट कर लें कहीं पे भी। और किसी को भी कैसा भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में रिस्पॉन्स करें, ताकि इमीडिएटली आपको रिस्पॉन्स ज़रूर मिलेगा। अगर डाउट सम, समझा पाने में कोई दिक्कत नहीं हुई तो ठीक है। तो अब हम चलते हैं हम अगले क्वेश्चंस की तरफ, ठीक है, हमारे अगले क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ की। क्वेश्चन नंबर टेंथ, ठीक है, question number tenth, question number tenth आप देखें, क्वेश्चन नंबर टेंथ क्या लिख रहा है, स्क्रीन पे दिख रहा होगा। क्वेश्चन नंबर टेंथ क्या है, tan inverse, tan inverse three three a square x minus x cube divide by a cube minus three a x square. तो ये आपको एक चीज़ दे रखी है, तो इसमें आपको क्या चीज़ मानने की, अब यहाँ पे ए साथ में आ रहा है ना, तो कहीं ना कहीं आप याद रख लीजिएगा कि x जब भी मानेंगे वो क्या है, ए साथ में होगा, ए साथ में होगा, ठीक है। तो अब चलिए करते हैं फिर इस क्वेश्चन को, ठीक है, कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। Question number ten, tan inverse, tan inverse three a square x x cube upon a cube minus minus three a x square. ये हमारा क्वेश्चन है। अब इसका सॉल्यूशन देखते हैं। थोड़ी सी सिमिलरिटीज़ के लिए मैं क्या करता हूँ, इसमें भी सोचने का तरीका है कि कहीं ना कहीं मुझे अंदर टेन बनाना होगा। टेन अगर नहीं बनेगा तो दिक्कत हो जाएगी। तो टेन बनाने के लिए ही मैं कुछ करने वाला हूँ कि मैं इस चीज़ को ऊपर भी ए स्क्वायर है तो कहीं ना कहीं मैं एक सिमेट्री लाने के लिए मैं क्या करता हूँ, ऊपर भी ए क्यूब से डिवाइड दे रहा हूँ और नीचे भी ए क्यूब से डिवाइड कर रहा हूँ।
divide by a cube, ठीक है। तो आपका जो बन जाएगा डिवाइड करने पे, तो three a square upon a cube करेंगे तो नीचे सिंपल सा क्या बच जाएगा, थ्री एक्स अपॉन ए, इधर क्या बचेगा एक्स अपॉन ए का होल क्यूब, ठीक है। अब कहीं ना कहीं आपको ये भी डाउट आ सकता है कि हमें ये चीज़ कैसे नहीं आ रही, ठीक है, हम इस तरीके से क्यों नहीं सोच पाते हैं जब भी क्वेश्चन देखते हैं तो, ठीक है, ये एक बड़ा डाउट हो सकता है आपका। जब भी आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी ना, तब आपको ये चीज़ें बार बार चीज़ें करने से अच्छा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या आ गया, वन माइनस, माइनस है कि प्लस, यहाँ पे क्वेश्चन में थोड़ा सा मेरे को डाउट हो रहा है, ये माइनस ही है, चलिए। तो ये थ्री अपॉन ये क्या आ जाएगा, एक्स अपॉन ए स्क्वायर, ठीक है। यहाँ तक हम पहुँच गए हैं। अब क्या है कि मैं क्या करता हूँ, let x upon a equal to tan theta, ठीक है, पुट कर देते हैं। तो ये क्या है, टेन इनवर्स, टेन इनवर्स ये क्या हो गया, थ्री टेन थीटा माइनस ये क्या आएगा, टेन क्यूब टेन थीटा का cube minus one minus three tan theta का स्क्वायर। ये चीज़ आ गई आपकी। ये भी एक फॉर्मूला है, फॉर्मूला किसका बन रहा है, टेन थ्री थीटा। ये क्या है, tan three theta. Tan three theta का फॉर्मूला आप पता करेंगे तो ये ही होने वाला है। क्या आएगा, three tan theta minus tan cube upon one minus three tan theta का स्क्वायर, ये वाला। सो इसको मैं कैसे लिख सकता, तो ये चीज़ क्या कर लें आप, याद कर लें, ठीक है। अब इसको क्या लिख दूं मैं, टेन थ्री थीटा, टेन से tan cancel out, three theta, theta क्या माना है मैंने, थीटा। अब यहाँ पे थ्री, आंसर क्या आ रहा है, थ्री थ्री क्या जाएगा, थ्री के साथ क्या आएगा, tan inverse x upon a. This is our answer, right. तो इस तरीके से आपको क्वेश्चंस को अप्रोच करना है, क्वेश्चंस को डायरेक्टली इस तरीके से अप्रोच रखनी है आपकी, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर इलेवन, क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या, find the value of each. अब यहाँ पे क्या है कि हमें हर एक क्वेश्चन की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो ये वैल्यू फाइंड करनी है हमें इन क्वेश्चंस के लिए, ठीक है। तो find the value of each, question number eleven आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कह रहा है, क्या बोला जा रहा है क्वेश्चन नंबर इलेवन में, tan inverse two cos two cos bracket two sine inverse one by two and the complete bracket, ठीक है। तो ये आपको सोल्व करना है। क्वेश्चन इलेवन क्या है, tan inverse two cos bracket two sine inverse one by two bracket and whole bracket, ठीक है। इसकी वैल्यू फाइंड करनी है, सॉल्यूशन करते हैं इसका। इस चीज़ की क्या है, वैल्यू फाइंड करनी है। कैसे करेंगे, तो अंदर वाले ब्रैकेट को सोल्व करेंगे पहले। क्या करेंगे, अंदर वाले ब्रैकेट को सोल्व करते हैं। अंदर वाले ब्रैकेट को किस तरीके से सोल्व करेंगे, वन बाई टू, देखिए इनवर्स यहाँ पड़ा है, इनवर्स यहाँ पड़ा है, तो क्या करना है मेरे को, अंदर साइन लाना है। साइन इनवर्स है तो अंदर भी साइन लाना है। तो किसकी वैल्यू वन बाई टू होती है साइन में, तो साइन किसकी, किसकी होगी, सोचिए। वन बाई टू कब आता है sine, pi by six means thirty degree के एंगल पे साइन इनवर्स आता है, ठीक है। तो tan inverse two cos two cos ब्रैकेट टू, साइन से साइन कैंसिल आउट हो जाएगा और एंगल क्या आ जाएगा पाई बाई सिक्स, ठीक है, ब्रैकेट बंद, ये दो से तीन, ठीक है। अब आगे सोल्व करते हैं इसको, tan inverse two cos bracket pi by three, cos pi by three की वैल्यू क्या होती है आप मुझे ये बताइए। Cos pi by three, pi by three means ये क्या आ गया सिक्सटी, कोस सिक्सटी की वैल्यू क्या होगी वन बाई टू, कोस सिक्सटी की वैल्यू क्या आ जाएगी, कोस सिक्सटी की value one by two, one by two, two, cos sixty की वन बाई टू, टू से two cancel out, tan inverse one, तो टेन को क्या लिख सकता हूँ pi by four, then answer is pi by four. Answer क्या आ गया पाई बाई फोर। इस तरीके से आप इसको सोल्व कर सकते हैं। कोई दिक्कत हो, कोई डाउट हो तो आप कमेंट करें। समझ आया कि नहीं है, इज इट क्लियर और नॉट? चलिए अब क्वेश्चन नंबर कौन सा करते हैं। तो ये जो फॉर्मूला है टेन थ्री थीटा वाला, ये आपको जो भी मैं यहाँ ऊपर कोने में जो फॉर्मूला लिख रहा हूँ वो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, वो ये आपको याद रखने ज़रूरी हैं। कहीं ना कहीं या तो आपको NCERT में मिल जाएंगे। अगर इसके बारे में, इन फॉर्मूलाज के बारे में आपको आइडिया चाहिए तो आप कमेंट करें कि फॉर्मूलाज के लिए पीडीएफ वगैरह मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। चलिए, तो चीज़ें समझ में आ रही हैं? अगर कोई भी कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट करें, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करें, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा, क्या है, cot of tan inverse A plus cot inverse A, value बताइए, इसकी वैल्यू बतानी है। Question number twelve, cot tan inverse A plus cot inverse A, find value, ठीक है, इसकी वैल्यू बतानी है, कैसे करेंगे? तो देखो पिछली क्लासेस में मैंने इसको बता रखा है कि tan inverse x plus cot inverse x क्या होता है, ये होता है पाई बाई टू। ज़्यादा सोल्व करने की ज़रूरत ही नहीं, तो कोट पाई बाई टू की वैल्यू बता दीजिए, वो आ जाएगा आंसर। ठीक है, कोट पाई बाई टू की वैल्यू आपको पता होगी, ट्रिग्नोमेट्री में आप पता करें, आंसर खुद से निकालें इसका। ठीक है, कोट पाई बाई टू की वैल्यू। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करता हूँ। Question number thirteen, question number thirteen आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, क्या है, tan one upon two bracket sine inverse bracket two x divide by one plus x square plus cos inverse one minus y square divide by one plus y square bracket close and whole bracket. ये चीज़ आपको दिख रही है। अब यहाँ पे सोल्व करना है मेरे को इसको, तो थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है ये। देखो टफ क्यों है ये, क्योंकि इसमें दो तीन फॉर्मूलाज यूज हो रहे हैं बस, और उनको आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो ये ही एक बड़ी चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात कर लेते हैं। क्या है, tan one by two bracket sine inverse two x one minus x square, right, यही है क्वेश्चन में, नहीं सॉरी वन प्लस है। अब यहाँ पे क्या बात करें, plus cos inverse, cos inverse one minus y plus one one plus y square, इसको सोल्व करना है। करें सोल्व, करें सोल्व इसको। क्या फंडा है, बाहर तो टेन है, अंदर साइन है, कोस है, काफ़ी कंफ्यूजिंग है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है। ठीक है, और एक्स भी है वाई भी है, पता नहीं क्या क्या है, सोल्व करना डिफ़िकल्ट हो रहा है। और ऑब्वियसली ये फर्स्ट टाइम में जब भी करते हैं तो सोल्व करना डिफ़िकल्ट होगा। तो इसको कैसे सोल्व करेंगे, सोचें, थोड़ा सा सोचें इसको किस तरीके से सोल्व कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं एक चीज़ समझ में आनी चाहिए कि मुझे ये x और y कुछ ना कुछ मानने पड़ेंगे, तभी अंदर वाला ब्रैकेट जो साइन इनवर्स है ना ये ख़त्म होगा। मेरे को पहले ये दोनों इनवर्स है ना ये क्या है, ख़त्म करने हैं। इनवर्स अगर ख़त्म हो गए तो मेरा आधे से ज़्यादा काम हो जाएगा। ठीक है, तो कहीं ना कहीं मेरे को ये क्या है, इनवर्स वाला पार्ट ख़त्म करना है। तो यहाँ पे अगर मैं क्या करता हूँ, x को क्या मान लेता हूँ, टेन थीटा, और y को क्या मान लेता हूँ, y को क्या मान लेता हूँ, टेन फाई। अब रीज़न यहाँ पे एक चीज़ ये आता है कि मैं टेन थीटा ही क्यों मान रहा हूँ इसको, x को कोस थीटा क्यों नहीं मान रहा, कोस थीटा भी मान लेना चाहिए, क्या दिक्कत है कोस थीटा में? सर हमें तो नहीं समझ में आया कि कोस थीटा क्यों नहीं माना, ठीक है, वो चीज़ यहाँ पे देखनी है, ठीक है। कोस थीटा क्यों नहीं माना, क्योंकि साइन इनवर्स है ये जो हमारा, उसको ख़त्म करने के लिए क्या करना पड़ेगा, अंदर भी साइन लाना पड़ेगा। तो अगर मैं देखता हूँ यहाँ पे two tan theta plus cos plus tan square जो मिलेगा वो क्या होगा, साइन टू थीटा का फॉर्मूला बनता है। किसका बनना है, साइन टू थीटा का। और यहाँ पे देखें तो ये किसका फॉर्मूला, टेन फाइव रखने के बाद किसका फॉर्मूला बनेगा, कोस टू फाइव का। तो कहीं ना कहीं अंदर कोस बन जाएगा, अंदर साइन बन जाएगा, इसीलिए मैं टेन थीटा मान रहा हूँ। यहाँ पे फॉर्मूला भी देख लेंगे अभी थोड़ी देर में ही, तो मैं इसको आगे सोल्व कर देता हूँ अभी। अब आसान हो गया होगा, आप समझ पा रहे होंगे। Sine inverse two tan phi tan theta one plus tan theta का square plus cos inverse one minus tan phi one plus tan phi का स्क्वायर, ठीक है, ये चीज़, ठीक है, इसका होल ब्रैकेट, ठीक है। Is it correct? Are you getting me? Are you getting me? अब ये फॉर्मूला देखें यहाँ पे, sine two theta equal to two, ये वाला, are you getting me, getting me, ठीक है। अगर मान लेते हैं ये स्टार मार्क है, ये cos two theta equal to क्या हो गया, one minus tan square one plus tan square. अब देखिए यहाँ पे मैंने फाइव लिया है ना, तो वो फाइव ले लिया, कोई दिक्कत नहीं है, उससे कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। बहुत ही डायरेक्टली अब चलते हैं, इसको क्या साइन टू थीटा बन जाएगा, ये साइन से साइन, ये सीधा क्या बन गया टू थीटा, ये क्या बन गया टू फाइव, ठीक है। आगे सोल्व करें, टू बाहर ले लिया तो बाहर के वन बाई टू से कैंसिल आउट, तो इसको मैं सीधा क्या लिख दूं, अंदर थीटा प्लस फाइव, क्या लिख दूं, थीटा प्लस फाइव। अब, अब क्या करते हैं, कुछ सोचना पड़ेगा इसके बारे में, ठीक है।
थीटा क्या आता है, चलिए थीटा क्या आएगा, tan inverse x plus tan inverse y, ये आ गया। इनको सोल्व करें, tan inverse x plus tan inverse y क्या होता है ये देखें तो tan inverse x plus y minus x into y ये होता है। अंदर वाला टेन इनवर्स बाहर वाले टेन से कैंसिल आउट, आंसर क्या आ गया, आंसर आ गया x plus y divide by x minus y, this is your answer. ठीक है, समझ पा रहे हैं? ठीक है, तो इस तरीके से आपको क्वेश्चंस को सोल्व करना है। चलिए यहाँ तक आपको कोई दिक्कत हो, ये देखो इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हैं, साइन टू थीटा, यहाँ पे इसको स्टार मार्क कर लें, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रहने चाहिए। ठीक है, ये जो भी मैं इस साइड जो भी लिखवा रहा हूँ यहाँ पे इस साइड, वो कहीं ना कहीं इम्पोर्टेंट है, तो ये आप अच्छे तरीके से लिख लें एक फेयर नोटबुक में। ठीक है, तो वो आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। ठीक है, और ये याद होने चाहिए पर्टिकुलरली, ये मैं बोल रहा हूँ, ये क्या है, याद होंगे तो बहुत आसानी से आप कर पाएंगे। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो ये क्वेश्चंस हैं आपको, देखो कुछ टफ क्वेश्चंस भी हैं, लेकिन अगर आप NCERT को अच्छे से कर, कवर करते हैं तो अच्छे मार्क्स आने के चांसेस हैं। तो अभी हम अगला क्वेश्चन करते हैं। I think अभी हमारा क्वेश्चन नंबर 14 है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर कौन सा है, 14। क्वेश्चन नंबर 14 की बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर 14, क्वेश्चन नंबर 14 आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। क्वेश्चन नंबर 14 क्या कह रहा है, sine inverse, sine inverse bracket sine inverse one by five plus cos inverse x bracket close equal to one. अब सोल्व करो इसको। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर क्या है, 14। क्वेश्चन नंबर क्या है, 14। ये क्या कहता है, sine inverse, sine inverse, sine inverse one by five plus cos inverse x equal to one, इसको सोल्व करें, ये क्या है फाइव है, तो हमारा क्या आ जाए साइन इनवर्स ही है ना, कोई दिक्कत। तो हमारा find the value of, find the value of x, x की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। किस तरीके से करेंगे अब इस चीज़ को, आप सोचें थोड़ा सा कि किस तरीके से करें, किस तरीके से हम इसको सोल्व कर सकते हैं, ठीक है, किस तरीके से हम इसको सोल्व करें, कैसे करेंगे इसको, कैसे करें। अगर अंदर वाला पार्ट मेरा कहीं ना कहीं ये साइन इनवर्स है, ये क्या है साइन इनवर्स, अंदर वाला मेरा पार्ट क्या होना चाहिए, साइन बनना चाहिए। क्या बनना चाहिए, साइन बनना चाहिए, तभी कुछ हो पाएगा, तभी कुछ हो पाएगा। तो अंदर वाला पार्ट साइन बनाने के लिए क्या कर सकते हैं, या फिर एक चीज़ सोचें दूसरा, sine inverse x equal to one है, sine inverse x equal to one है, तो कब वन हो सकता है ये? क्या ये कुछ इस तरीके से नहीं होगा, sine pi by two, is it correct, is it correct? मुझे नहीं लग रहा ये करेक्ट तरीका है हमारा करने का। हम्म, ये क्या करेक्ट तरीका है? देखिए, देखो एन नंबर ऑफ मेथड से इसको सोल्व किया जा सकता है। इसका आंसर अगर मैं बात करूं तो डायरेक्टली अगर बात करूं तो x equal to one by five आएगा, ठीक है। इसका आंसर क्या आएगा, वन बाई फाइव। वो कैसे आएगा वो भी सोल्व करते हैं, ठीक है। ये मैंने डायरेक्टली ऑब्जर्वेशन से ही देख के बता दिया, ठीक है। तो वो चीज़ हम सोल्व करते हैं कि साइन इनवर्स, ये साइन इनवर्स ही है क्या, साइन इनवर्स ही है क्या?
ये मेरे को क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट लग रहा है, लेकिन फिर भी ये हो सकता है साइन हो, आई थिंक साइन होगा, ठीक है। ये क्या हो सकता है, साइन, ठीक है, तभी तो ये ये साइन होगा तो ये अंदर वाला पाई बाई टू बनेगा, तो sine pi by two equal to one होगा, राइट। तो ये क्वेश्चन में थोड़ा सा दिक्कत है, तो कब ये चीज़ अब अब दिक्कत नहीं होगी यहाँ पे। तो x equal to sine inverse one then ऐसा होना चाहिए। तो कहीं ना कहीं अंदर वाला पार्ट क्या होगा, अंदर वाला पार्ट हमारा पाई बाई टू होगा। तो इसको सोल्व कर लेते हैं, sine inverse one by five plus cos inverse x equal to क्या होगा, पाई बाई टू, ठीक है। ये क्या है, पाई बाई टू। अब जो थ्योरम क्या कहती है, थ्योरम है ये कि साइन इनवर्स एक्स, ये फॉर्मूला भी sine inverse x plus cos inverse x equal to pi by two, जब दोनों सेम हो तब ये पाई बाई टू होता है। तो इसका मतलब क्या है, तो साइन यहाँ पे और ये दोनों वाले सेम होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, या फिर इसको दूसरे तरीके से देख लेते हैं, cos inverse x equal to pi by two minus, इसको इस साइड कर दिया वन बाई फाइव, ठीक है। थ्योरम के अकॉर्डिंग क्या बन रहा है ये, कोस इनवर्स, कोस इनवर्स क्या आ गया one by five equal to, इस फॉर्मूले से हम क्या कर रहे हैं कि इस वाले पार्ट को इधर लेके आ गए, तो कोस इनवर्स से कोस इनवर्स आ गया x equal to one by five, तो ये हमारा क्या आ गया आंसर। तो यहाँ पे जो मैंने आंसर पहले ही लिख दिया था वो क्या है, ये थोड़ा सा क्वेश्चंस में कहीं ना कहीं दिक्कत थी, इसलिए ये सिर्फ सिम, सिंपल साइन है। आंसर क्या आ गया वन बाई फाइव। तो इस तरीके से हम क्वेश्चंस को कर रहे हैं। कोई भी किसी प्रकार का कोई डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, ठीक है, रिस्पॉन्ड करें। और आई होप चीज़ें समझ में आ रही होंगी। चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल को पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पीछे के लेक्चर भी देख सकते हैं। Thank you.